Hello students, welcome to EduHap. मैं हूं शुभम गुप्ता और आज हम साथ मिलकर समझने जा रहे हैं class 10th Hindi course B का फर्स्ट चैप्टर bade bhai sahab. दोस्तों सच तो यह है कि ये पाठ मैं आपको पढ़ा नहीं सकता, मैं क्या कोई भी आपको ये पाठ पढ़ा नहीं सकता और आप इस पाठ को जब तक इसका मर्म ना समझे आप इस पाठ को नहीं समझ सकते। आप आर्ग्यू कर सकते हैं यहां पे कि सर मेरे को आप पूछिए, आप मुझे सवाल बता दीजिए बस टेंथ बोर्ड में क्या क्या आएंगे। आप मुझसे पूछिए कि बड़े भाई साहब की चारित्रिक विशेषताएं क्या क्या थी, आप मुझसे पूछिए कि दोनों भाइयों में कितने दर्जे का अंतर था, मैं बता दूंगा, पर क्या अर्थ बता सकते हो इस पाठ का? बड़े भाई साहब ये जो चैप्टर है ये वास्तव में चैप्टर कर्तव्यों के बारे में है। ये पाठ जो है इस बारे में है कि मैं अपना कर्तव्य निभाऊंगा भले ही मेरा जीवन कैसा भी रहे। ये पाठ एक भाई के बारे में, बड़े भाई साहब एक छोटे भाई अपने भाई साहब के बारे में पाठ लिख रहे हैं। वो कह रहे हैं कि मेरे भाई साहब बहुत मेहनती थे, कर्मठ थे, भले ही जीवन में असफल रहे, परंतु मेरे भाई ने मेरे जीवन को संवारने के लिए हमेशा एक उत्तम मिसाल रखी। मेरे भाई के अपने कुछ शौक होंगे, मेरे भाई की अपनी कुछ, उनके अपनी कुछ इच्छाएं होंगी, उनको भी खुश रहने का मन करता होगा, वो रहते होंगे खुश, पर मेरे भाई ने हमेशा मेरे सामने एक सच, सत्य आचरण रखा, सच आचरण रखा। क्योंकि बड़े भाई साहब इस सिद्धांत में मानते थे कि जो बदलाव मैं दूसरों में देखना चाहता हूं वो पहले स्वयं में लाऊं। बड़े भाई साहब का यह मानना था कि भले ही मैं पूरे जीवन भर फेल होता रहूं, किंतु मैं कभी भी ऐसा कोई काम नहीं करूंगा जिससे मेरा छोटे भाई पे बुरा असर पड़े। बड़े भाई साहब का यह मानना था कि अगर मेरा पूरा जीवन ही समर्पित हो जाए मेरे छोटे भाई की बढ़ाई के लिए तो फिर यही सही है। अगर मेरे छोटे भाई का इससे कल्याण होता है तो इससे बड़ा बड़े भाई का क्या धर्म होगा। बड़े भाई कर्मठ है, कर्म का विधान यह कहता है कि फल की आशा त्याग करके तुम अपना कर्म करो। बड़े भाई साहब अपना कर्म करते हैं, भले ही मुझे फल मिले या ना मिले, भले ही मैं सौ बार हारता रहूं, परंतु मैं एक सौ एकवीं बार खड़ा होऊंगा। ये स्पिरिट होनी चाहिए। और आजकल के स्टूडेंट्स दो चार पांच दस परसेंट, अरे पचपन परसेंट छप्पन परसेंट मार्क्स भी आते हैं तो भी बहुत ज्यादा डीमोटिवेट हो जाते हैं। बड़े भाई साहब इस चैप्टर से सीखो कि भले ही जो भी रिजल्ट आए हमें उसे एक्सेप्ट करना चाहिए और मेहनत करनी चाहिए। ये बड़े भाई साहब पाठ जैसा मैंने आपको बताया कर्तव्यों के बारे में कि आपका कर्तव्य क्या है, आपके कर्म क्या है। आपके कर्म ही आपको निर्मित करते हैं, आपके कर्म ही स्वयं आपको निर्मित करते हैं। ये पाठ कर्तव्यों के बारे में भी है कि आपका कर्तव्य क्या है, किस स्थिति में क्या धर्म है तेरा, पालन उसका कर्म किए जा, यही मायने रखता है। और इन अंगराज कर्ण के ये कर्ण है महाभारत से, इन्होंने अपने धर्म का वहन किया। हो सकता है कि आप इन्हें बेवकूफ कहें, पर मायने ये रखता है कि इन्होंने और बड़े भाई साहब ने, कई स्टूडेंट्स आर्ग्यू करते हैं कि सर बड़े भाई साहब कितने बेवकूफ थे इस चैप्टर में, क्योंकि आप चैप्टर में आगे देखोगे एक ही क्लास में बार बार फेल होते रहे, लेकिन उसके बाद भी अटेंड करते रहे, आंख में तेल डाल डाल के, करुआ तेल डाल डाल के पढ़ते रहे। ये कैसे बेवकूफ है? जब पढ़ाई तुम्हारे बस की नहीं है, वो तुम्हारा स्ट्रांग होल्ड नहीं है, तो कुछ और जाके करो। किंतु भले ही आप बड़े भाई साहब को मूर्ख कहे, किंतु बड़े भाई साहब ने जिसे अपना धर्म समझा उस धर्म का उल्लंघन कभी नहीं किया, और यही धर्मात्मा की निशानी है। मैं आपको पाठ प्रवेश दिखाता हूं, ठीक है। ये काफी कमाल की इमेज है जो मैंने सोचा आपके साथ आज शेयर करूं। ये इमेज मुझे कमेंट करके बताइएगा कि किस चीज के बारे में। ये इमेज, इमेज भी जो है महाभारत से ली गई है। इनफैक्ट ये काफी फेमस, अ, अ, ये है, क्या कह सकते हो आप, स्टैचू कह सकते हो इसको, और ये बाली में है, इंडोनेशिया में, ठीक है। एनीवेज, ये कर्ण है पर ये लड़ किससे रहे हैं, ठीक है, वो आपको देखना होगा। एनीवेज, पाठ प्रवेश देखते हैं। अभी तुम छोटे हो इसलिए काम में हाथ मत डालो, ये हमने कई बार सुना होगा। अरे तुम छोटे हो, तुम ये सब काम मत करो। तो ये सब बातें सुन के बच्चों को, आपके जैसे बच्चों को क्या लगता है कि ये, ये क्या है यार, हमको कोई काम अपने मन-, तुम छोटे हो रात रात में मोबाइल मत चलाओ, तुम छोटे हो नहीं नहीं तुम रात को आठ बजे के बाद घर में नहीं आ सकते, मतलब आठ बजे से पहले ही घर में आओ, छह बजे से पहले ही घर में आओ, देर रात तक पिक्चरें देखने मत जाओ। तो ये सब पाबंदियां सुन सुन के छोटे लोगों को, आपके जैसे लोगों को लगता है यार अगर मैं बड़ा होता तो मेरे ऊपर ये पाबंदियां नहीं आती। यहां पे वो बताते हैं हमें कोई, अ, टोकता नहीं, लेकिन इस भुलावे में ना रहिएगा, क्योंकि बड़े होने से कुछ भी करने का अधिकार नहीं मिल जाता। घर के बड़े को कई बार तो उन कामों में भी शामिल होने से अपने आप को रोकना पड़ता है जो उसकी उम्र के लड़के बेधड़क करते हैं। इस पाठ में आप देखेंगे जो बड़ा भाई है वो बहुत ज्यादा बड़ा नहीं है, अरे आपसे भी छोटा है, वो नौवीं कक्षा में है, वो भी कई बार फेल हुए हैं वो उस कक्षा में। बड़े भाई साहब बहुत बड़े नहीं है, पर बड़े भाई साहब का बचपन समर्पित हो गया है क्योंकि उनके परिवार में और कोई नहीं है। छोटे भाई हैं, दो भाई है साहब, हमनी दो भाई रहियन, दो भाई है, एक बड़े भाई है, एक छोटे भाई है, और उनके परिवार में उनके माता पिताजी उनके साथ नहीं रहते, उनको पढ़ने भेज दिया है दादाजी के पास। अब बड़े भाई ये सोचते हैं कि ये छोटे भाई, इसका तो पिता भी मैं हूं और माता भी मैं हूं, अब भले ही मेरा भी मन करता है खेलने का, पर मैं आपको बता रहा हूं जिम्मेदारी से अगर बचपना छूट जाए तो उससे बड़ा संघर्ष कुछ नहीं होता। बड़े भाई साहब अपने बचपने को छोड़ने के लिए तैयार है कि मगर मुझे अपने बड़े भ-, अपने छोटे भाई का ध्यान रखना है तो मैं जरूर रखूंगा। बड़े भाई साहब की उम्र बहुत ज्यादा नहीं है, उनका भी मन करता है खेलने का, पर जिम्मेदारी ने, अपने छोटे भाई की जिम्मेदारी, जो पैसा हमारी एजुकेशन पे लगाया जा रहा है, अरे उस समय आज से कई साल पहले, दशकों पहले, अंग्रेजों के जमाने में साहब, जब जब मतलब पैसा होता नहीं था, बहुत कम भारतीय पढ़े लिखे होते थे, उस समय में अगर हमारी एजुकेशन में पैसा लगाया जा रहा है तो मुझे उसमें मेहनत करनी है। बड़े भाई साहब अपना कर्म करते थे और जिम्मेदारी ने बड़े भाई साहब को बहुत जल्दी बड़ा बना दिया। वो आप इस पाठ में देखेंगे।
ठीक है, क्योंकि वे लड़के अपने घर से किसी से, घर में किसी से बड़े नहीं होते, बड़े भाई साहब से बड़ा कोई घर में नहीं है, इसलिए उन्हीं को सारी जिम्मेदारी लेनी पड़ती है। प्रस्तुत पाठ में भी एक बड़े भाई साहब है जो है तो छोटे ही, नाइन्थ क्लास में पढ़ रहे हैं, लेकिन घर में उनसे छोटा एक भाई और है। उससे उम्र में केवल वो कुछ साल बड़े होने के कारण उनसे बड़ी बड़ी अपेक्षाएं की जाती हैं। घर वाले एक्सपेक्ट करते हैं कि तुम तो बड़े हो, ये तो छोटू है, ये तो छठुआ है, इसको रहने दो, पर तुम तो बड़े हो, तुमसे एक्सपेक्टेशन ज्यादा की जाती है, है ना, अपेक्षाएं बड़ी बड़ी की जाती है। बड़ा होने के नाते वह खुद भी यही चाहते हैं और कोशिश करते हैं कि वह जो कुछ भी करे वह छोटे भाई के लिए एक मिसाल का काम करे। इस आदर्श स्थिति को बनाए रखने के लिए फेर में बड़े भाई साहब का बचपना तिरोहित हो जाता है, उनका बचपना कुर्बान हो जाता है। ये पाठ आदर्शों के बारे में है, ये पाठ बुद्धि के बारे में नहीं है, जो बुद्धिजीवी लोग होते हैं कि बुद्धि से कैसे अपनी जीविका चलाए। ये पाठ आदर्शों के बारे में। अगर मैं एक शिष्य, मैं एक गुरु हूं यहां पे, तो मैं अपने आदर्शों का वहन करूंगा। मेरा आदर्श क्या है कि मैं कभी भी अपने स्टूडेंट्स को सिर्फ पोथी पोथी, सिर्फ पढ़ा हुआ या किताब में मोटे मोटे अक्षरों में लिखा हुआ ज्ञान नहीं बताऊंगा, उसका मर्म बताऊंगा। अगर तुम एक छात्र हो, वाकई में एक विद्यार्थी हो, तो तुम्हारा धर्म क्या है? तुम्हारा धर्म यह है, तुम्हारा कर्तव्य क्या है कि ज्ञान को ग्रहण करो और इस सत्य को देखो कि ज्ञान तथ्यों में नहीं होता, अनुभव में होता है। Knowledge is not about facts, it is about realization. ठीक है, पाठ शुरू करते हैं। अब मैं इस साइड में आ जाता हूं जहां पे मैन्यूस्क्रिप्ट लिखी है। कुछ अगर डिफिकल्ट वर्ड्स होंगे तो उसकी मीनिंग मैं यहां पे लिख दूंगा। ठीक है, ये पूरी की पूरी पीपीटी आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी। ठीक है, यूट्यूब पे अननेसेसरी बहुत सर्कुलेट होता है। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मेरे टेलीग्राम चैनल की लिंक होगी, शायद और भी टीचर्स की लिंक होगी, आपको जिसका ज्वाइन करना है करो। ये पीपीटी जो है मैं अपने टेलीग्राम चैनल पे अपलोड कर दूंगा। आपको लगता है कि ज्वाइन करना सही है तो कीजिए, वरना बिना ज्वाइन किए भी आप ये सारी मटेरियल्स जो है, फ्री के नोट्स जो है वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, तो ये सारी चीजें मैं वहां पे आपको अपलोड कर दूंगा, प्लस बड़े भाई साहब का चैप्टर पीडीएफ और ये पीपीटी आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी। ठीक है, इस पाठ में लेखक प्रेमचंद अपने बड़े भाई साहब के बारे में बताते हैं। ये पाठ का सार है तो हम इसको थोड़ा जल्दी कवर करेंगे। ऐसा नहीं है कि एनसीईआरटी की लाइनें ही हूबहू यहां पे कॉपी कर दी गई है। <clears throat> इस पाठ में लेखक प्रेमचंद अपने बड़े भाई साहब के बारे में बताते हैं। वह कहते हैं कि उनके परिवार में बड़े बड़े भाई साहब है, है तो छोटे परंतु मुझसे वह बड़े हैं। कि एक मैं बड़े भाई साहब हैं और मैं छोटा। बड़े भाई साहब उम्र में बहुत ज्यादा बड़े नहीं हैं, ऐसा नहीं है कि कोई 20-22 साल का लड़का है, नहीं, मेरे से जो बड़े भाई हैं वो भी देखा जाए तो अभी बच्चे में ही काउंट होते हैं, नाइन्थ स्टैंडर्ड में, पर क्योंकि मुझसे बड़े हैं इसलिए वो उन लेखक उनको बड़े भाई साहब, बड़े भाई साहब कहते हैं। क्योंकि ये चैप्टर का टाइटल समझ के कई स्टूडेंट्स को लगता है कि बड़े भाई साहब तो कोई छोटा भाई होगा और उसका कोई बहुत बड़ा भाई होगा जो कॉलेज में होगा या जॉब वगैरह करता होगा, नौकरी करता होगा। ऐसा नहीं है, दोनों बच्चे ही हैं, पर क्योंकि एक बच्चा थोड़ा सा ज्यादा बड़ा है इसलिए उसको पाठ में छोटे भाई, बड़े भाई साहब, बड़े भाई साहब कह करके संबोधित करते हैं। चलिए चैप्टर को रीड करते हैं अब, ठीक है। याद रखिएगा ये एनसीईआरटी की हूबहू लाइनें नहीं है, एनसीईआरटी में ये चैप्टर बहुत बड़ा दिया है। यहाँ पे मैंने चैप्टर का सार बेसिकली लिखा है और मुझे अगर कोई भी डिफिकल्ट वर्ड का मीनिंग बताना होगा या कोई भी चीज़ लिखनी होगी तो इस सेक्शन में बोर्ड के मैं वो लिख दूंगा, ठीक है। तो पूरा सॉर्टेड होगा, कंटेंट यहाँ पर होगा और मेरे नोट्स यहाँ पे होंगे, ठीक है। पढ़ते हैं। इस पाठ में लेखक प्रेमचंद अपने बड़े भाई साहब के बारे, बारे में बताते हैं। पूरा चैप्टर बड़े भाई साहब ही चैप्टर के मेन थीम है, चैप्टर का टाइटल ही है बड़े भाई साहब। वह कहते हैं कि उनके परिवार में बड़े भाई साहब है तो छोटे, परंतु मुझसे वह बड़े हैं। देखो, अब आप में से कई स्टूडेंट्स ने जब इस चैप्टर का टाइटल पढ़ा होगा बड़े भाई साहब, तो उन्हें लगा होगा कि एक कोई बड़ा भाई होगा जो किसान होगा और वो बहुत मेहनत करके मजदूरी करके किसी तरीके से दो दो पैसे जोड़ के अपने छोटे भाई को पढ़ा रहा होगा। ऐसा नहीं है। ऐसा नहीं है कि इस चैप्टर में एक बड़ा भाई है और उसका एक छोटा भाई है, नहीं, इस चैप्टर में दो बच्चे हैं। वो आप ही की उम्र का होगा। जो बड़े भाई साहब जो इस चैप्टर के हीरो हैं वो आप ही की उम्र के हैं, चौदह साल के हैं साहब, आपसे भी शायद एक साल छोटे होंगे, नाइन्थ स्टैंडर्ड में पढ़ते हैं वो। चौदह साल का एक बच्चा है, दो बच्चे हैं इस कहानी में, एक चौदह साल का है और एक उनसे भी पांच साल छोटा है। ये दो, ये किसी बड़े भाई और छोटे भाई की कहानी नहीं है साहब, ये दो बच्चों की कहानी है जिनमें से एक थोड़ा बड़ा है, वो भी बच्चा है, उसका भी बचपना चल रहा है, लेकिन वो बच्चा अपने बचपने को दांव पे लगाने के लिए तैयार है कि अब ताकि अपने छोटे भाई के लिए मैं एक मिसाल रख सकूं। ये आदर्शों के बारे में पाठ है। एक बड़ा भाई, क्योंकि घर में पता है कि बड़े छोटे भाई का ध्यान रखने वाला, अगर मैं नहीं बोलूंगा तो पिताजी माताजी तो हमारे साथ नहीं रहते, कोई इसको नहीं बोलेगा। अगर मैं बोलना बंद कर दूं, अगर मैं भी बचपन में खेल में लग गया, तो ये छोटा भाई इसे कौन संभालेगा, इसे सही दिशा कौन देगा, गाइडेंस कौन देगा। इसलिए बड़े भाई साहब अपना बचपन ताक पे लगाने के लिए तैयार है। तो बड़े भाई साहब कोई बड़े नहीं है, वो भी छोटे हैं, वो भी बच्चे हैं, पर क्योंकि उम्र में मुझसे बड़े हैं इसलिए मैं उन्हें बड़े भाई साहब बड़े भाई साहब कह के आदर से बुलाता हूं, ठीक है, है ना। उम्र में कितने बड़े हैं बड़े भाई साहब? उम्र में लेखक से पांच साल बड़े हैं, ठीक है। एज में अगर आप देखेंगे, ठीक है, एज में अगर आप देखेंगे तो एज में पांच साल का डिफरेंस है दोनों में। क्लास में अगर देखेंगे तो क्लास में अराउंड तीन क्लास का, तीन या चार होता है, तीन क्लास का अंतर है, ठीक है। ये पांचवी में है तो ये नौवीं में है, यानी कि छह सात आठ पार करोगे तब आप नौवीं में पहुंचोगे। खैर, उम्र में पांच साल का अंतर है, क्लास में करीब तीन साल का अंतर है, ठीक है। हाँ, बड़े भाई साहब उम्र में लेखक से पांच साल बड़े हैं। मेरी उम्र नौ साल की थी और बड़े भाई साहब की चौदह साल की। जैसे मैंने बताया चौदह साल का एक बच्चा है साहब, कोई आपसे भी शायद छोटे हैं एक साल, कोई बहुत बड़ी उम्र नहीं है, पर ये बच्चा भी आदर्शों का किस तरीके से, इस पाठ का मर्म समझिए कि जीवन में कैसे बहुत मेहनत करने के बाद भी कई बार रिजल्ट नहीं मिलता। आपको दया आएगी, करुणा आएगी इनके ऊपर, पर आप इस पाठ को जरूर पढ़िएगा, ठीक है।
लेकिन तीन ही कक्षा आगे पढ़ते हैं, क्लास में तीन ही क्लास स्टैंडर्ड का डिफरेंस है। वह नौवीं कक्षा में थे और मैं पांचवी में था। बड़े भाई साहब पांच साल बड़े होने के कारण उनसे बड़ी आशाएं की जाती थी, बड़े एक्सपेक्टेशंस थे उनसे। बड़े होने के कारण वह खुद भी चाहते हैं कि वह कुछ ऐसा करे। ये वो बड़ा भाई है जो चाहता है कि मैं बड़ा हूं तो भले ही लोग कुछ ना कहे, पर मेरा ये फर्ज है कि घर के, घर का बड़ा होने के नाते मैं अपने छोटों के बारे में अपने छोटे भाई के सामने एक अच्छी मिसाल पेश करूं। मैं कोई अफसर नहीं बनूं चलेगा, मेरा छोटा भाई अफसर बन जाए चलेगा, पर मैं, मैं कुछ ऐसा करूंगा कि मेरे छोटे भाई को मुझसे कुछ सीखने को मिले, उसे मुझ पर गर्व हो। ये प्रेम की परिभाषा है, ये मोह नहीं है साहब। मोह क्या कहता है कि मेरे छोटे भाई को मुझ पर गर्व है। प्रेम क्या कहता है, मुझे मेरे छोटे भाई पर गर्व है। तो वो प्रेम करते हैं अपने भाई से, उन्हें अपने भाई पर गर्व है और साथ ही साथ वो क्या चाहते हैं कि मैं कुछ ऐसा करूं जिससे मेरे छोटे भाई को मुझ पर गर्व हो, मेरे छोटे भाई के लिए मैं कोई मिसाल बना सकूं। ठीक है, उनसे बड़ी आशाएं थी। वह बड़े होने के कारण वो खुद भी चाहते थे कि कुछ ऐसा करे, उनके खुद के अंदर चाहती कि मैं कुछ ऐसा करूं जिससे छोटे भाई के लिए मैं एक प्रेरणा बन सकूं, प्रेरणादायक बनूं। वह अपने पढ़ाई को सबसे प्रमुख मानते थे और अपनी पढ़ाई की नींव मजबूत करना चाहते थे। इनफैक्ट ये चैप्टर अगर आप पढ़ेंगे, मैंने पढ़ा है तो चैप्टर स्टार्ट ही इस तरीके से होता है कि बड़े भाई साहब की ऐसी सोच थी, वो नौवीं क्लास का बच्चा वही बड़े भाई साहब है, उनकी ऐसी सोच थी कि जब तक किसी इमारत की नींव मजबूत नहीं है तब तक वो इमारत अच्छी तरीके से नहीं बन सकती। तो भले ही नींव बनाने के लिए अगर आपको चार पांच दस साल लगाने भी पड़ते हैं तो लगाओ, पर नींव को पूरी तरीके से मजबूत कर लो, ताकि एक बार नींव मजबूत कर ली तो तुम छत्तीस क्या तुम चालीस ताले की भी इमारत बनाओ उसके ऊपर। पर नींव बनाने पे उनका काफी ज्यादा विश्वास था। बड़े भाई साहब की सोच ऐसी थी कि किसी भी इमारत की नींव जो है बहुत मजबूत होनी चाहिए। वह अपने पढ़ाई को सबसे प्रमुख मानते थे और अपनी पढ़ाई की नींव मजबूत करना चाहते थे, इसलिए वह हर वक्त अपनी किताबें खोल कर रखा करते थे। बड़े भाई साहब का स्वभाव ऐसा था, वो एकदम पढ़ाकू बच्चे नहीं होते हैं जो हमेशा पढ़ते रहते हैं, हमेशा पढ़ते रहते हैं। वो खेलते कूदते नहीं है, पढ़ते रहते हैं, लंच में भी किताबें खोल के। आप में से जो स्टूडेंट्स ऐसे बच्चों का जो लंच में भी या गेम्स पीरियड में भी पढ़ते रहते हैं किंतु उसके बाद भी उनके नंबर नहीं आते, उनका उपहास उड़ाते हो, यह पाठ तुम्हारे ऊपर एक कटाक्ष है। यह पाठ इस बारे में है कि यदि कोई परिश्रम करता है, दिन भर पढ़ता रहता है, उसके बाद भी उसके नंबर नहीं आते, तो ऐसे लोगों पर जो हंसने वाले हैं वही अपराधी है, क्योंकि वो सत्य को नहीं समझ रहे, वो परिश्रम का आदर नहीं कर रहे। अरे नंबरों का सम्मान करना मत सीखो, हार्डवर्क का सम्मान करना सीखो, परिश्रम का सम्मान करना सीखो। यही मेरा आशीर्वाद है मेरे स्टूडेंट्स को, जो ग्रहण करेंगे उत्तम है, जो सिर्फ नंबर के लिए वीडियो देखना है वो वीडियो छोड़ के जा सकते हैं। आपको क्या समझना है यहां पे कि ये पाठ इस बारे में है कि जो मेहनती है वास्तव में वही सम्मान के योग्य है, वो नहीं जिसने बहुत सारे रिजल्ट्स, क्योंकि रिजल्ट्स तो आपको बहुत अलग-अलग कंडीशंस की वजह से भी मिल सकते हैं। ठीक है, एनीवेज, तो वो बताते हैं कि <clears throat> बड़े भाई साहब हमेशा किताब खोल के किताब में ही आंखें गड़ाए रखते थे। और बड़े भाई साहब जब बहुत ज़्यादा बोर हो जाते थे पढ़ पढ़ के, लेकिन किताब से दूर नहीं जा सकते थे, बड़े भाई साहब को जब देखो पढ़ते रहते थे, है ना। और जब पढ़ पढ़ के बहुत बोर हो जाते थे तो किताब बंद करके बाहर खेलने भूलने नहीं जाते थे, किताब में ही क्या करते थे, बहुत बोर होते थे तो कुछ कुछ लिखते रहते थे, है ना, कोई ड्राइंग बना लिया करते थे। एक बार क्या होता है कि जो छोटे भाई है वो बड़े भाई साहब जब इधर उधर कहीं गए होते हैं तो वो बड़े भाई साहब की कॉपी देखते हैं, वो देखते हैं कि इसमें तो अलग अलग से कुछ शब्द लिखे हैं और ऐसे से जैसे साबुन, आकाश, है ना, गगन, ज्वालामुखी, मतलब ऐसे ऐसे शब्द लिखे हैं, ईर्ष्या, मतलब वर्ड्स का कोई आपस में कनेक्शन नहीं है, ड्राइंग्स भी अजीब अजीब सी बनी है। तो लेखक कई बार ये डिकोड करने की कोशिश करते थे कि बड़े भाई साहब ने अपनी किताब में फ्री टाइम में जो स्क्रिबल करते रहते हैं एक्चुअली लिखा क्या है, किया क्या है, पर लेखक कभी भी इस गुत्थी को सुलझा नहीं पाए। ठीक है, मानो वह अपना बचपन भूल गए हो और अपने छोटे भाई को भी हमेशा पढ़ने कहते थे, पर उनका छोटा भाई शरारती व चंचल था। ऐसा लगता है बड़े भाई साहब को पहले देख करके कि ये तो, ये चौदह साल का बच्चा तो दिन भर किताब में ही रहता है, ये तो बाहर खेलता नहीं है। अब आप देखोगे, देखिए आप ये मत समझिए कि वो जो बड़े भाई साहब है वो क्योंकि उनको छोटे भाई के सामने अच्छी मिसाल रखनी है इसलिए वो दिन भर पढ़ते रहते हैं। नहीं, वो इसीलिए पढ़ते रहते हैं क्योंकि उनके नंबर नहीं आते। अगर उनके नंबर अच्छे खासे आते छोटे भाई की तरह तो वो भी पढ़ाई वढ़ाई मतलब करते और फिर खेलने भी जाते। पर बड़े भाई साहब अच्छे नंबर लाना चाहते हैं, पर उनकी लाख कोशिशों के बाद भी वो अच्छे नंबर नहीं ला पाते। एक ही क्लास में दो तीन बार फेल हो जाते हैं और इसीलिए उनको बुरा लगता है, मैं घर में बड़ा हूं, मैं फेल हो रहा हूं, मेरा जीवन बर्बाद हो चलेगा, किंतु मेरा देखा देखी मेरे छोटे भाई ने भी किया तो यह अनुचित है, इसीलिए वो दिन भर पढ़ते रहते हैं। बड़े भाई साहब को कोई शौक नहीं है कि मैं अव्वल बनूं, मेरा भाई भी अव्वल बन जाए, मेरे लिए वही पर्याप्त है। आप इस पाठ से आदर्श सीखिए, ठीक है। और बड़े भाई साहब पढ़ते रहते थे क्योंकि वो पास होना चाहते थे, नहीं आती थी पढ़ाई कि तू कर्म का त्याग नहीं करते थे। और छोटा भाई वो हमेशा खेल कूद में बिजी रहता था, उसका मन बहुत चंचल था, मन स्थिर नहीं रहता था, इधर उधर इधर उधर जैसे ही पढ़ता था और जैसे मन करता था दोस्तों के साथ भाग जाता था खेलने के लिए। लेखक का मन पढ़ाई में कम और खेल कूद में समझो ज्यादा लगता था। लेखक जो छोटे भाई हैं और बड़े भाई साहब इस कैरेक्टर के, स्टोरी के हीरो हैं एक तरीके से। लेखक यानी कि वो नौ साल का बच्चा और बड़े भाई साहब चौदह साल के। लेखक का मन पढ़ाई में कम और खेलकूद में समझो ज्यादा रहता था। अगर बड़े भाई साहब उसे एक घंटा भी पढ़ने कहते तो उसके लिए वह पढ़ा पहाड़ चढ़ने जैसा मुश्किल काम लगता था, पर वह अपना मन दबाकर किताब खोलकर बैठ जाता। इस पाठ में एक चीज ये भी अच्छी है कि जो छोटा भाई है वो कभी भी बड़े भाई को जवाब नहीं देता। देखिए, मैं आपसे एक्सपेक्ट नहीं करता कि ये उतने अच्छे आदर्श आप भी फॉलो करो, पर इस चैप्टर की भावना समझ जाओ, फिर आपको आपके भाई के साथ जैसे रहना है रहो।
मैं मानता हूं कि प्रेमचंद जी के ज़माने में भाई जैसे रहते थे वैसे ही आज भी रहे, ये ज़रूरी नहीं है, पर चैप्टर को भावना के साथ महसूस करके पढ़ना स्टूडेंट्स बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, ठीक है। तो अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो छोटा भाई जो है वो कभी भी बड़े भाई को जवाब नहीं देता था। <clears throat> बड़े भाई दिन भर पढ़ते रहते थे, पढ़ पढ़ के बोर हो जाते थे तो किताब में कुछ कुछ ड्रॉ कर देते थे, कुछ कुछ लिख देते थे, जिसका कोई मतलब तो नहीं होता था, पर बोर होते थे तो कुछ भी स्क्रिबल करते थे। अब जो छोटा भाई है वो क्या करता था, छोटा भाई का उसको जैसे ही थोड़ा सा भी टाइम मिलता था, बड़े भाई उधर उधर देख रहे हैं, भाग जाता था खेलने। फिर जब घर में कभी ना कभी तो लौट के आएगा, गिल्ली डंडा वगैरह बहुत खेलते थे। फिर जब घर में लौट के आते थे तो बड़े भाई साहब फिर बहुत डांटते थे और ऐसे तीखे तीखी बाण छोड़ते थे, शब्दों के बाण, कि छोटे भाई को बहुत बुरा लगता था। पर छोटा भाई अपने बड़े भाई को जवाब नहीं देता, वो मान लेता है कि मेरी गलती है, मुझे पढ़ना चाहिए था, और फिर वो मौन रहता है। कभी-कभी छोटे भाई की आंखों से आंसू भी निकलते हैं, ये देख करके बड़े भाई का दिल पसीजता है, पर वो दिखाते नहीं है। जो बड़ा है, अगर आपकी माँ कभी आपको डांट रही है तो इसका यह मतलब नहीं है कि आपकी माँ को आप पे दया नहीं है। अरे ममतामयी माँ, हम अक्सर गाया करते हैं साहब किस्सों और कहानियों में, अगर माँ ने ममता लुटाई ना होती तो ममतामयी माँ कहाई ना होती, अगर माँ मनाने को आई ना होती, अगर माँ ने बिगड़ी बनाई ना होती तो ममतामयी माँ कहाई ना होती। तो माँ है, उसको दया आ रही है, माँ के हृदय पे पत्थर रख के वो कठोर मुख बना करके आपको डांटती है, ताकि आप भले ही आपको थोड़ा रो, थोड़ा मारना पड़ेगा, लेकिन वो डांट और मार जरूरी है ताकि आप जीवन में सीखो। बड़े भाई छोटे भाई से प्रेम करते हैं, करो, उसको डांटते भी हैं कि तुम कैसे भी स्टूडेंट हो, तुम बहुत अच्छे स्टूडेंट हो, तो भी बार बार खेलना कूदना सही नहीं है। खेलना कूदना अपनी जगह है, पर पढ़ाई करना भी जरूरी है। और छोटा भाई जैसा टाइम मिलता था खेलने भाग जाता था, है ना, इधर उधर, खैर, है ना। तो आ, लेकिन जैसे ही बड़े भाई का ध्यान उनकी तरफ से हटता तो वो झटपट किताबें बंद करके हॉस्टल से बाहर, ये लोग हॉस्टल में रहते थे, हॉस्टल से बाहर मैदान में खेलने को भाग जाते थे। परंतु जब वह खेल खत्म करके घर लौटते तो बड़े भाई साहब को गुस्से से लाल गुस्से, बड़े भाई साहब का गुस्से से लाल चेहरा देखते, जिससे कि लेखक को बहुत डर लगता है। और उनका पहला सवाल यही होता है कि कहाँ थे, है ना, कहाँ थे। और फिर बड़े भाई साहब लेखक को डांटते हुए कहते हैं, तुम बहुत सुस्त हो, तुमसे पढ़ाई नहीं होती है, तुम जब देखो भागते रहते हो, अरे कुछ घंटे तो टिक के पढ़ो। ऐसे बहुत भाषण देते हैं, लेखक बहुत शर्मिंदा होता है, आंख से कभी-कभी आंसू आ जाते हैं, पर लेखक भाई को पलट के जवाब नहीं देता। पढ़ाई करने के लिए दिन रात आंख फोड़नी पड़ती है, खून जलाना पड़ता है। ये उनके भाषण का कुछ हिस्सा है जो बड़े भाई साहब छोटे भाई को जब वो खेल के दिन भर आता है कि दिन भर खेल रहे हो, है ना, डांटते हैं, तो ये उस, जो लाइनें बोलते हैं उसके कुछ अंश है यहाँ पे।
कि पढ़ाई करने के लिए दिन रात आंख फोड़नी पड़ती है, खून जलाना पड़ता है, तब जाकर कुछ समझ में आता है। अगर तुम खेल कूद में ही अपनी ज़िंदगी को गंवाना चाहते हो तो घर वापस लौट जाओ, हम तो हॉस्टल में रह रहे हैं, हमारे ऊपर तो कोई है नहीं देखने लायक, अगर मैं अपने भाई को नहीं देखूंगा तो कौन देखेगा। तो एक काम करो, तुम घर लौट जाओ, वहीं जाके दिन भर गिल्ली डंडा खेलते रहो, कम से कम दादा की मेहनत की कमाई तो खराब नहीं होगी। इनके दादाजी अमीर थे। देखिए ये कहानी भारत में उस समय की है जब बहुत कम लोग पढ़े लिखे होते थे, क्यों पढ़ाई लिखाई में बहुत पैसे लगते थे, अंग्रेजों ने तो कुछ छोड़ा नहीं था हमारे पास, है ना। तो दादा ने बहुत मेहनत करके कुछ पैसे जोड़ जोड़ के दोनों भाइयों को पढ़ने के लिए भेजा है और बड़े भाई साहब को कह के भेजा है कि तुम तुम भी छोटे हो पर इससे बड़े हो, तो इसका ख्याल तुम रखना। और बड़े भाई साहब इस कर्तव्य का पालन कर रहे हैं। वो कहते हैं अगर खेलना ही है दिन भर तो जाओ गांव में चले जाओ, वहां दिन भर गिल्ली डंडा खेलना, पर हमारे दादा की मेहनत की कमाई जो वो हमारे स्कूल की फीस में भर रहे हैं उसको वेस्ट मत करो। <clears throat> ऐसी ऐसी लताड़ सुनकर लेखक की शकल रोने शक्ल रोने सी हो जाती। मैंने बताया आंसू आंसू आ जाते थे। परंतु कुछ समय बाद जब उसकी निराशा हट जाती तो फटाफट, अब वो नौ साल का बच्चा है ना, उसको बहुत दुख होता था, बड़े भाई साहब ने डांट दिया, थोड़ा रो भी लेता था। फिर जैसे उसके बच्चे सहपाठी उसे खेलते हुए दिखे, फिर वो इतना खुश हो जाता था, बच्चा है ना, वो दुश्मनी नहीं रखता मन में, उसका मन निर्मल है। फिर वो चले जाता था बच्चों के साथ खेलने और बहुत ज़्यादा एंजॉय करता था। ठीक है, तो है ना, उसकी निराशा फटाफट चली जाती है अपने बच्चों को देख के। साथ ही साथ अब वो टाइम टेबल बनाता है, इसके ऊपर टेंथ बोर्ड क्वेश्चन पूछता है। एक क्वेश्चन तो ये होता है बड़े भाई साहब की चारित्रिक विशेषताएं बताओ, वो मैं बाद में बताऊंगा, वो तुम खुद भी समझ सकते हो। बड़े भाई साहब कर्मठ है, प्रयास करते हैं। बड़े भाई साहब अपने छोटे भाई के सामने एक आदर्श मिसाल रखना चाहते हैं। बड़े भाई साहब छोटे भाई से प्रेम करते हैं, पर दिल पे पत्थर रख के छोटे भाई को डांटते हैं कि ताकि छोटा भाई जीवन में गलतियां करना बंद कर दे। खैर आगे हम और देखेंगे। अब वो टाइम टेबल पे कैसा टेंथ बोर्ड में क्वेश्चन पूछते हैं, छोटे भाई अपने छोटे भाई के टाइम टेबल का विवरण दीजिए। बोर्ड में आंखों से देखा हुआ सवाल बता रहा हूं। तो छोटा भाई कैसा टाइम टेबल बनाता था? वो, वो ऐसा बनाता था कि अब तो मैं बहुत मेहनत करूंगा। अरे जैसे आप जैसे स्टूडेंट्स सुबह छह बजे, नहीं नहीं नहीं, सुबह तीन बज के पैंतालीस मिनट पर <laughs> बहुत ज़्यादा अनरियलिस्टिक टारगेट नहीं है, मानो सुबह छह बजे उठ जाना, करेक्ट। छः से साढ़े छः मुंह हाथ धोना, साढ़े छः से सात नाश्ता करना, सात से नौ मैथ्स, फिर साढ़े नौ से साढ़े ग्यारह इंग्लिश, और साढ़े बारह से ये, फिर फिर स्कूल जाना, और उसके बाद स्कूल से वापस आना, फिर ट्यूशन जाना, फिर ये पढ़ना वो पढ़ना ये पढ़ना, फिर रात में सो जाना, फिर सुबह छः बजे उठ के। और छोटे भाई जब टाइम टेबल बनाते थे तो खेल कूद को बिल्कुल भी जगह नहीं देते थे। खेलना कूदना क्या है, अभी तो बड़े भाई ने समझा है खेलना कूदना कुछ नहीं है, math science English social Hindi, फिर स्कूल, फिर math science Hindi English social. तो वो ऐसा कठोर, बहुत ज़्यादा कठोर मिलिट्री लेवल का टाइम टेबल बनाते थे। लेकिन आपको पता है साहब, आप भी फॉलो नहीं कर पाते, ये तो आपसे भी छोटा है, नौ साल का, ये क्या फॉलो करेगा, है ना।
आ, हाँ, तो एक मुश्किल भरा काम है ना कि वो बहुत सख्त टाइम टेबल बनाते, परंतु टाइम टेबल बनाना एक बात है, उसका पालन करना मुश्किल भरा काम है, जो कि लेखक से बिल्कुल नहीं हो पाता था। खेल कूद के मैदान उन्हें बाहर खींच ही लाते थे। लेखक सोचता था मैं अब खेलना कूदना बंद कर दूंगा, सिर्फ पढ़ाई करूंगा, लेकिन वो हॉस्टल वॉस्टल में जाते रहते थे तो खेल कूद को उसको इतना, वो नौ साल का बच्चा है छोटा सा, तो उसको खेल कूद इतना अच्छा लगता था कि वो दौड़ दौड़ के हंस हंस के खेलने चले जाता था और खेल में कैसे उसका पूरा दिन निकल जाता था, कुछ घंटों की जगह पूरा दिन निकल जाता था, ये उसको पता नहीं चलता था। खेल कूद लेखक को यानी कि नौ साल के छोटे भाई को खींच लेते थे। इतने फटकार और डांट के बाद भी उन्हें अकल ना आती और वह खेल में शामिल हो जाते थे। लेखक बड़े भाई साहब जब भी खेल के आते थे, बड़े भाई साहब डांटते थे, आज पढ़े क्यों नहीं, कम से कम तीन घंटा तो रोज पढ़ना चाहिए। बड़े भाई साहब डांटते थे, पर वो इतना छोटा है नौ साल का कि वो खेल कूद में ही ज़्यादातर रहता था। अब यहाँ से स्टोरी इंटरेस्टिंग होती है। सालाना परीक्षा हुई, याद रखिएगा ये पांचवी में था छोटा भाई, बड़े बड़ा भाई नौवीं में था। अब जब फाइनल एग्जाम हुआ, बड़े भाई साहब फिर फेल हो गए, पहले भी फेल हो चुके थे, अब दोबारा फेल हो गए, फेल हो गए, दुख से कहना चाहिए वो फेल हो गए, परंतु छोटे भाई लेखक के पास हो गए, जो नौ साल का था पास हो गया और दर्जे में प्रथम आए। अरे समझ रहे हो, मतलब पास होना एक चीज होती है और फर्स्ट रैंक यानी कि क्लास में फर्स्ट आए, इतने ज्यादा नंबर छोटे भाई की क्लास में किसी को नहीं आए। अरे समझ रहे हो ना, तो ये क्लास में फर्स्ट आए। और बड़े भाई जो इतना उपदेश दिया करते थे, जो दिन भर किताबें लेकर के बैठा रहते थे, कि जब देखो किताब लेके बैठे रहते थे, वो फेल हो गए, बोलो पास भी नहीं हो पाए। और छोटा भाई जो दिन भर खेलता रहता था वो क्लास में टॉप कर गया। आगे लेखक बताते हैं उनके बीच अब सिर्फ दो कक्षाओं की, पहले उनके बीच में तीन क्लास का अंतर था, सिक्स सेवन एट्थ, ये पांचवें में थे, वो नौवीं में थे, अब ये सिक्स्थ में आ गया, ये नौवीं के नौवीं में है, तो अब सेवेंथ और एट्थ, पहले तीन कक्षा का अंतर था दोनों भाइयों के बीच, अब दोनों भाइयों के बीच सिर्फ दो कक्षा का अंतर रह गया है। ठीक है, लेखक के मन में आया कि अब वह अपने बड़े भाई को आड़े हाथों ले कि आप तो बड़ी घोर तपस्या करते थे, है ना, दिन भर आंख में तेल डाल डाल के पढ़ते रहते थे, मैं जब देखता था आपकी किताबें खुली रहती थी, आप फेल हो गए, और मुझे देखिए मैं तो बाहर खेलता कूदता भी रहा और अपने क्लास में अव्वल दर्जे से टॉप मार के अपनी क्लास में पास हुआ, है ना। परंतु जब उन्होंने अपने बड़े भाई को दुखी और उदास देखा तो उन्होंने अपने इस विचार को त्याग, मैं ये पाठ नहीं पढ़ा सकता, आप समझिए इस पाठ को। इस पाठ में एक बड़ा भाई है जिसे उसके नंबर कम आ जाते हैं ना, तो उसे बहुत दुख होता है, नंबर कम क्या फेल हो गया, वो बहुत मेहनत करता है। जीवन में कई बार जो स्टूडेंट्स नंबर नहीं लेके आते उसका ये मतलब नहीं है कि वो मेहनत ही नहीं है, उनके पास वो क्वालिटी नहीं है, शायद वो स्किल नहीं है पढ़ने की। तो कभी भी एक छात्र के तौर पे ऐसे स्टूडेंट्स का आपको उपहास नहीं उड़ाना चाहिए। ठीक है, बड़े भाई साहब को बहुत दुख होता था, फिर भी प्रयास करते थे, पहले भी फेल हो चुके थे, दोबारा फेल हो गए, पर उसके बाद भी प्रयास करते हैं, अंदर ही अंदर दुख होता है, पर भाई के सामने कैसे रोए, उस छोटे भाई को कौन संभालेगा। ठीक है, खेल कूद में फिर व्यस्त हो गए। एक दिन तो छोटे भाई ने हदी कर दी, वह पूरा दिन खेल कूद में बिताकर आया, तब बड़े भाई ने उसे जमकर डांटा। फेल हो चुके हैं पर फिर भी कहा कि मैं अपने भाई को डांटूंगा, मैं भले ही फेलियर हूं पर मैं एक बुरा भाई नहीं हूं। जमकर डांटा और कहा कि अगर कक्षा में अव्वल आने की वजह से तुम्हें घमंड आ गया है तो एक बार बड़ी कक्षा में आओ, तुम्हारे इस घमंड की एल्जेब्रा, ज्योमेट्री और इतिहास के सामने क्या ही हस्ती रहेगी। <coughs> माफ कीजिए। देखिए कथा ये कहती है, आप दर्शन कीजिए कि पहले तीन क्लास का डिफरेंस होता है, सिक्स सेवन्थ एट्थ का, ये पांचवी में नौवीं में। फाइनल एग्जाम होता है, बड़े भाई साहब फेल हो जाते हैं, छोटा भाई फर्स्ट रैंक से पास हो जाता है। अब तीन की जगह दो क्लास का अंतर रह गया बीच में दोनों के। बड़े भाई साहब को बहुत शर्म आती है अपने ऊपर, बहुत उदास हो जाते हैं। लेखक का मन करता है इनको आड़े हाथों लेता हूँ थोड़ा, बड़े भाई साहब को, दिन भर पढ़ के भी पास नहीं हुए, मैं खेल कूद के टॉप मार गया। लेकिन अपने भाई को उदास देख के वो कुछ बोलते नहीं है और फिर वो सोचते मैं तो टॉप ही मारता हूँ, तो अब अपनी मर्जी से खेलने कूदने जाते रहते हैं। बड़े भाई साहब भी शर्म के मारे शुरू में लेखक को कुछ बोलते नहीं है। कुछ दिन लेखक दिन दिन भर खेल के शाम को वापस आता था, बड़े भाई साहब कुछ नहीं बोलते थे क्योंकि वो इतने उदास हैं, उनको खुद के ऊपर शर्मिंदगी हो रही है कि मैं क्यों फेल हो रहा हूँ इतनी मेहनत करने के बाद भी बार बार। लेकिन एक दिन बड़े भाई साहब को बहुत गुस्सा आता है और वो लेखक को डांटते हैं कि अभी तुम अभी बहुत छोटी क्लास में हो, तुमको लग रहा है कि अभी तुम पास हो गए फर्स्ट रैंक से तो तुम हमेशा पास कर लोगे। बेटा जब मेरे दर्जे में आओगे, भाई जब मेरे दर्जे में आओगे तब एल्जेब्रा ज्योमेट्री में तुम्हें पता चलेगा। इन अंग्रेजों का इतिहास, हम यहाँ पे भी एक क्वेश्चन बनता है कि हम है तो भारतीय पर अंग्रेजों का इतिहास क्यों पढ़ रहे हैं। तो पाठ में आप दर्शन कीजिए, पाठ में क्या लिखते हैं प्रेमचंद जी। प्रेमचंद जी लिखते हैं कि बड़े भाई साहब बताते हैं कि अभी तो मेरे को अंग्रेजों का इतिहास पढ़ना पड़ रहा है, कितने विलियम है, विलियम नाम के कितने राजा हुए, हेनरी नाम के कितने राजा हुए, किस हेनरी के टाइम पे क्या हुआ, किस विलियम ने कौन सा लॉ पास किया, ये सब याद करना पड़ता है। एल्जेब्रा, ज्योमेट्री, ये सारी चीजें होती है। अभी तुम बहुत छोटी क्लास में हो, फिफ्थ क्लास को पास करना कौन सी बड़ी बात है। जब मेरी क्लास में आओगे तब तुम्हें पता चलेगा कि कितना तुम्हें बहुत घमंड हो गया है ना। और इस बात को भी स्मरण रखना कि इतिहास में अच्छे अच्छों का घमंड टूट गया है तो तुम्हारा घमंड भी टूट जाएगा। तुम मेरी क्लास में आना, फिर तुम्हें पता चलेगा तुम पास हो गए हो फर्स्ट एंड फर्स्ट आकर के पहले दर्जे से, पर घमंड मत करो। यह सब विषय बड़े ही कठिन होते हैं। बड़े भाई साहब बताते हैं कि बड़ी कक्षा में बादशाहों के नाम याद रखने में कितनी परेशानी होती है और कहते हैं परीक्षा में समय की पाबंदी जैसे निबंधों पर चार-चार पन्ने लिखने पड़ते हैं, है ना। अरे समय की पाबंदी में चार-चार पन्ने निबंध लिखो, है ना। परीक्षा में उत्तीर्ण करने के लिए मेहनत करनी पड़ती है। <clears throat> देखो समय की पाबंदी यानी कि टाइम के ऊपर बेसिकली आपको चार पन्नों का ऐसे लिखना है। अरे टाइम के ऊपर ऐसे लिखना है, टाइम की इंपॉर्टेंस के ऊपर ऐसे लिखना है तो, तो मैं एक पेज में भी लिख दूं, जबरदस्ती चार पेज में लिखूंगा तो ये तो टाइम वेस्ट है। तुम कह रहे हो कि टाइम की इंपॉर्टेंस के ऊपर चार पेज का ऐसे लिखो, अरे वो वही, वो तो टाइम वेस्ट ही है ना, जब एक पेज में मैं अच्छा ऐसे लिख सकता हूं। नहीं, लेकिन बोर्ड, अब, अब ये एक कटाक्ष है किसके ऊपर, वेस्टर्न एजुकेशन सिस्टम के ऊपर, कि तुम भारतीय हो लेकिन विलियम और हेनरी का इतिहास पढ़ो और तुम ऐसे वैसे वगैरह लिखो। तो बेसिकली वो कहते हैं, वो वही यही कहा गया है, समय की पाबंदी जैसे निबंधों पर चार चार पन्ने लिखने पड़ते हैं, परीक्षा में उत्तीर्ण करने के लिए मेहनत करनी पड़ती है, स्कूल जाने का समय निकट था, नहीं तो लेखक को और बहुत कुछ सुनना पड़ता। बड़े भाई साहब देखो शुरू में कुछ दिन शर्मिंदा होते हैं, नहीं डांटते हैं, एक दिन जम के डांट देते हैं। इतना सुनने के बाद उसे उस दिन का खाना निस्वाद लगने लगा, टेस्ट नहीं आया खाने में। लेखक सोचता है, लेखक सोचते हैं कि पास होने के बाद भी इतना डांट पड़ पड़ रही है कि अगर मैं फर्स्ट, मतलब फर्स्ट आया क्लास में, पहले दर्जे से पास हुआ, उसके बाद भी इतनी डांट पड़ रही है, अगर मैं फेल हो गया होता तो पता नहीं भाई साहब क्या करते। ठीक है, बस प्राण ही ले लिए जाते। जिस तरह बड़े भाई ने ऊंची कक्षा के पाठ के बारे में बताया, जिस तरह बड़े भाई ने ऊंची कक्षा के पाठ के बारे में बताया है, मैं तो भयभीत सही हो गया, परंतु इतनी डांट फटकार के बाद भी उसकी रुचि अभी भी खेलकूद में थी। <clears throat> जैसे बड़े भाई साहब ने बताया कि ये होता है वो होता है, इतना डिफिकल्ट होता है, आने वाली क्लास में अलजेब्रा पढ़ोगे, हिस्ट्री, अलग-अलग राजाओं के नाम, किस राजा के टाइम पे कौन सा विद्रोह हुआ, ये सब याद रखना पड़ता है। तो लेखक बहुत डर गया, लेकिन फिर भी उसका खेल कूद में इतना मन रखता था कि वो डांट भूल करके दिन भर फिर भी खेलता रहता था और खेलने का कोई भी अवसर हाथ से नहीं जाने देता था और सभी खेलकूदों में शामिल होता था, गिल्ली डंडा वगैरह वगैरह। फिर से सालाना परीक्षा हुई, अब एक साल बाद फिर परीक्षा हुई। कुछ ऐसा हुआ कि मैं फिर पास हो गया और बड़े भाई साहब फिर फेल हो गए। बोलो दोबारा फेल हो गए। अब पहले तीन, पहले क्या था, तीन क्लास का अंतर था, अब दो क्लास का अंतर हो गया और अब दोबारा बड़े भाई साहब फेल हो गए, मैं पास हो गया, अब सिर्फ एक क्लास का अंतर है। अब अगर बड़े भाई साहब एक और बार फेल हो गए और मैं एक और बार पास हो गया तो भले ही वो मुझसे पांच साल बड़े हैं, पर हम दोनों एक ही कक्षा में आ जाएंगे। परंतु आप दर्शन कीजिए यहां पे लेखक क्या कहते हैं, मैंने अत्यधिक परिश्रम नहीं किया, मैंने बहुत हार्डवर्क नहीं किया। कई स्टूडेंट्स होते हैं कम हार्डवर्क किए भी बहुत अच्छे नंबर ले लेते हैं। मैंने अत्यधिक परिश्रम नहीं किया, परंतु ना जाने कैसे पास हो गया। मुझे खुद अड़चन हो रही थी कि मैं दर्जे में अव्वल कैसे आ गया, दोबारा मैंने टॉप मार दिया, मैं खुद चौंक गया। बड़े भाई साहब ने तो अपने प्राण ही पढ़ाई में लगा दिए, अपनी कक्षा के सभी किताबों का एक एक शब्द वह चाट गए थे। सुबह के चार बजे से रात के आठ बजे तक वह किताब में ही घुसे रहते थे, न जाने वो कैसे फेल हो गए। लेखक को अपने बड़े भाई पर दया आ रही थी। जब परिणाम सुनाया गया तो समझो मेरे बड़े भाई साहब टूट से गए और रोने पड़े। पर अब दर्शन कीजिए, बड़े भाई साहब रोने पड़े, उनके साथ मैं भी रो पड़ा और अब मुझे उनके लिए बहुत दुख हो रहा था।
मेरे अव्वल आने की खुशी आधी सी हो गई थी। बड़े भाई अब नरम पड़ गए। उन्होंने छोटे भाई को डांटना छोड़ दिया। लेखक के मन में अब यह धारणा सी बन गई कि वह पढ़े या ना पढ़े, वह तो पास हो ही जाएगा। एक शाम को लेखक हॉस्टल के बाहर एक पतंग के पीछे भागा जा रहा था। तभी उसकी मुठभेड़ बड़े भाई साहब से हो गई। जैसे ही बड़े भाई ने लेखक को वैसे पतंग के पीछे भागते हुए देखा, उन्होंने उसका हाथ पकड़ लिया और गुस्से से कहा कि तुम आठवीं कक्षा में आ गए हो और आठवीं में आने के बाद भी तुम यह सब कर रहे हो। एक जमाने में आठवीं कक्षा पास करके कई लोग तहसीलदार हो जाते थे, कई लोग लीडर बन जाते थे। पहले कम कम क्वालिफिकेशन पे पहले लोग पढ़ते लिखते नहीं थे, तो लोग आठवीं कक्षा, तुम जिस कक्षा में अभी हो उस कक्षा को पास करके पहले जमाने में लोग तहसीलदार बन जाते थे, कोई पोस्ट मास्टर बन गया है ना, कोई पत्रकार बन गया, और तुम इस पद का महत्व नहीं समझते आठवीं कक्षा का। बड़े भाई साहब लेखक को तजुर्बे का महत्व समझाते हैं। वह कहते हैं कि तुम भले ही मुझसे कक्षा में आगे निकल जाओ, तुम्हें आज लगता होगा कि मैं तुमसे पांच साल बड़ा हूं, लेकिन तुम मुझसे एक ही स्टैंडर्ड नीचे हो। तुम मेरी मेरी क्लास में आके, तुम मेरी क्लास में आके बैठ जाओ, मैं दोबारा फेल हूं, तुम मेरी क्लास से आगे भी चले जाओ, किंतु जीवन की सृष्टि के सत्य को जानो कि मैं अनुभव में तुमसे हमेशा बड़ा रहूंगा। छात्रों, आप यहां पे दर्शन कीजिए कि जो बड़ा है वो सब रूप में बड़ा है। अब यहाँ पे बड़े भाई साहब उदाहरण देते हैं कि देखो, मानो कि हमारे स्कूल के हेडमास्टर जी हैं, हेडमास्टर है तो अच्छी खासी आमदनी आती होगी उस जमाने में, अंग्रेजों के जमाने में अच्छी खासी आमदनी आती है, पर फिर भी वो अपने घर के खर्चे को ठीक से नहीं चला पाते, क्योंकि आइडिया नहीं है ना कि कितना पैसा कहाँ खर्च करना है। वही उनकी बूढ़ी माँ जो हेडमास्टर जी से बहुत कम पढ़ी है, वो अपनी माँ को जब अपने साथ लाके रखते हैं तो माँ खर्चों को अच्छे से संभाल लेती है और कुछ पैसे बचा भी लेती है। तो ज्यादा पढ़ा लिखा कौन है, हेडमास्टर या उनकी माँ? माँ सॉरी हेडमास्टर। पर फिर भी घर अच्छे से कौन चला लेती है? माँ, क्योंकि माँ को अनुभव है। वो कहते हैं कि दादाजी अगर कल को आ, मतलब मैं बीमार पड़ गया तो तुम बहुत पढ़े लिखे हो, लेकिन तुम थोड़ी मेरी कुछ मदद कर पाओगे, तुम्हें दादाजी को ही बुलाना पड़ेगा। क्योंकि जीवन में अनुभव ज्ञान से बड़ा होता है, इसलिए ज्ञान तथ्यों में नहीं, अनुभव में है, रियलाइजेशन में है, ठीक है, एक्सपीरियंस में है। Experience is bigger than knowledge, वही वो उसको बताते हैं, ठीक है। वह अम्मा दादा का उदाहरण देते हुए कहते हैं कि भले ही तुम पढ़ लिख कर कितने ही बड़े अफसर बन जाओ, परंतु तुम उनके तजुर्बे की बराबरी नहीं कर सकते। जो गांव का व्यक्ति है, भले ही कम पढ़ा लिखा है, पर उसके बाद भी उसके तजुर्बे का बहुत महत्व है, ठीक है। वह बीमारी से लेकर के घर के सभी कामों में इतने उन्होंने सब देखा है, कोई बीमार हुआ तो कैसे डील करना है, घर में फाइनेंशियल प्रॉब्लम है तो कैसे डील करना है। यह सब बातें सुनकर लेखक बड़े भाई के सामने नतमस्तक हो जाते हैं और अपनी गलती का उन्हें एहसास हो जाता है कि मैं जो बहुत घमंड से भर गया था ये गलत है। लेखक को यह भी महसूस होता है कि वह जो कक्षा में पास होते जा रहे हैं यह सिर्फ उनके बड़े भाई की डांट फटकार की वजह से है कि अगर बड़े भाई साहब जितना डांटते हैं, अगर उतना उन्होंने डांटना छोड़ दिया तो मैं तो पढ़ना ही छोड़ दूंगा।
और अगर मैंने पढ़ना छोड़ दिया तो मैं मैं क्लास में टॉप नहीं मार पाऊंगा। तो अब लेखक को भी रियलाइज होता है कि बड़े भाई साहब भले डांटते हैं, वो समझाते हैं कि घमंड मत करो, रावण जैसे बड़े बड़े लोगों का घमंड टूट गया। रावण हम कहते हैं साहब ये फेंको अलेक्जेंडर the great, Ravan जो मतलब दसों दिशाओं में जिनकी कीर्ति थी, अग्नि और जल जिनके सेवक थे, अरे यही कहा जाता है सभी देवता उनकी परिचारिका करते थे, शनिदेव तक को उन्होंने बंदी बनाया था। रावण, दशानंद रावण की बात हो रही है, इंद्रजीत जिनका पुत्र था, जिन्होंने देवराज इंद्र को अपने उनके हाथी, मतलब आपने कथा सुनी होगी है ना कि इंद्रजीत लेकर के आ गए थे देवराज इंद्र को, और ब्रह्मदेव को स्वयं आना पड़ा कि इनको छोड़ दो। तो रावण जो इंद्रजीत, ऐसे बड़े बड़े लोगों का अहंकार भी टूट गया। तो तुम किस खेत की मूली हो? तो बड़े भाई साहब भी जो समझाते हैं, डांटते रहते हैं बार बार मेरी गलती पे, अगर वो नहीं डांटेंगे तो मैं तो और ज्यादा बिगड़ जाऊंगा। कहीं ना कहीं ये बड़े भाई साहब की डांट का ही असर है कि मैं अभी भी अभी भी अच्छे तरीके से अपनी आने वाली क्लासेस में पास होता जा रहा हूं। ठीक है, इस बात का रियलाइजेशन छोटे भाई को होता है। उस समय बड़े भाई अपने बचपन की चंचलपन को रोक नहीं पाए, है ना। अब एक एकाएक क्या होता है कि वो बड़े भाई साहब उसको डांट रहे होते हैं, इसी बीच एक कटी कनकौआ पतंग, एक कटी हुई पतंग, कनकौआ जो कटी पतंग का प्रकार है जो कट गई है। बच्चे क्या है पतंगबाजी करते हैं, एक दूसरे की पतंग काटते हैं। अब जो पतंग कट गई है ना, अब ऐसा होता है कि जिसके हाथ में वो पतंग लगी वो पतंग उसकी। तो जैसे एक किसी ने किसी की पतंग काट दी, अब पतंग काट दी, उसकी डोरी तो है नहीं, तो पतंग उड़ के इधर उधर जा रही है, तो बच्चे उस पतंग के पीछे पीछे भागते हैं। अरे आप वो थ्रिल एक्सपीरियंस कर पा रहे हो। अब लेखक अपने छोटे भाई को डांट रहे होते हैं, छोटा भाई भी सुन रहा होता है, एकाएक एक पतंग उनके ऊपर से जा रही होती है। अब यहां पे आप दर्शन कीजिए प्रेमचंद जी क्या लिखते हैं, ठीक है। अपने बचपन की चंचलपन को बड़े भाई साहब, है ना, उस समय बड़े भाई साहब अपने बचपन की चंचलपन को रोक नहीं पाए और वह उस पतंग के पीछे भागने लगे। क्योंकि बड़े भाई साहब थोड़े हाइट में लंबे थे, इसलिए उन्होंने पतंग की डोर थाम ली और अपने हॉस्टल की तरफ भागने लगे, और लेखक भी उनके पीछे पीछे भागे जा रहे थे। यहीं पे चैप्टर खत्म होता है। एक भाई जो भी बच्चा ही है, जब उनके बीच से पतंग जाती है, अब समझ रहे हैं क्या हो रहा है, मैं नहीं समझा सकता, समझ सको तो समझो। तो जो बड़े भाई के अंदर का जो बचपना है, उस चौदह पंद्रह साल के बच्चे के अंदर का, वो भी जाग जाता है, तो उसका भी मन करता है, तो वो भी एक्साइटेड हो जाता है और वो भी भागते हैं। और क्योंकि लेखक से थोड़े हाइट में बड़े हैं तो वो पतंग की डोर पकड़ लेते हैं और वो भी हंसने लगते हैं। ठीक है, बड़ा भाई जो है वो उम्र में बहुत ज्यादा बड़ा नहीं है, पर कर्तव्यों का बोझ ऐसा है कि छोटे, अब माँ बाप तो साथ में रह नहीं रहे, कर्तव्यों का बोझ ऐसा है कि बड़े भाई को उम्र से पहले बड़ा होना पड़ रहा है। इसके बारे में यह पाठ है, आप दर्शन कीजिएगा इसका। ठीक है, आगे बढ़ते हैं अभी हम।
कुछ इंपॉर्टेंट दो तीन क्वेश्चंस मैं आपको करवाऊंगा जो मुझे लगते हैं इंपॉर्टेंट है। बाकी क्वेश्चंस और इस पीपीटी में और भी क्वेश्चंस है, मेरे टेलीग्राम चैनल से आप डाउनलोड कर लीजिएगा, ठीक है। बड़े भाई अपने टेलीग्राम चैनल पे मैं क्विजेस भी करवाता रहता हूँ और हर संडे लाइव भी आता रहता हूँ, तो आपका अगर मुझसे कोई व्यक्तिगत सवाल हो तो संडे को रात को नौ बजे के आसपास लाइव होता है, आप ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। बड़े भाई की स्वभाव स्वभावगत माफ कीजिए माफ कीजिए स्वभावगत विशेषताएं बताइए, यानी कि उनकी चारित्रिक विशेषताएं बताओ। ये टेंथ बोर्ड की पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। तीन स्टार इसको मैं दे रहा हूँ, पांच स्टार दे देता हूँ। बड़े भाई बड़े ही परिश्रमी थे, यानी कि दिन रात पढ़ाई में लगे रहते थे, है ना। बार बार फेल होने के बावजूद पढ़ाई में लीन रहते थे, यानी कि कर्मठ थे, है ना। कैसे थे? कर्मठ थे, कर्म का त्याग कभी नहीं करते थे। मैं दस बार फेल हूं लेकिन ग्यारहवीं बारहवीं उतनी निष्ठा से पढ़ूंगा। बड़े भाई उपदेश की कला में बहुत माहिर थे, ये भी अच्छा है। अलग अलग रावण वगैरह के एग्जाम्पल से समझाते थे, दादा के एग्जाम्पल से, हेडमास्टर के एग्जाम्पल से। वह अनुशासन प्रिय है, ही is disciplined, है ना। सिद्धांत प्रिय है, अपने सिद्धांतों और आदर्शों के पे कभी कॉम्प्रोमाइज नहीं करेंगे। आत्मनियंत्रण करना जानते हैं, अपने बचपने को कैसे कंट्रोल करके छोटे भाई के सामने मिसाल रखना है। वो तो लास्ट में पतंग देख के वो इतना एक्साइटेड हो जाते हैं कि वो भी छोटे भाई के सामने खेलने कूदने लगते हैं। बड़ा भाई अपने छोटे भाई से पांच साल बड़ा है, इसलिए वह अपने अनुभव रूपी ज्ञान को छोटे भाई को भी देता रहता है, ठीक है। तो ये कुछ पॉइंट्स है जो आप अपने आंसर में इंक्लूड कर सकते हैं। इसके अलावा मैं स्टूडेंट्स को हमेशा एनकरेज करता हूं, मोटिवेट करता हूं कि अपने खुद के कुछ पॉइंट्स भी वो जरूर ऐड करें, ठीक है। बड़े भाई साहब ने जिंदगी के अनुभव और किताबी ज्ञान में से किसे और क्यों महत्वपूर्ण बनाया? Again it's a important question for tenth board. बड़े भाई साहब ने किताबी ज्ञान और अनुभव में से किसको ज्यादा महत्वपूर्ण माना है? अनुभव को ज्यादा महत्वपूर्ण माना है। ये बात वो हेडमास्टर जी के एग्जाम्पल से समझाते हैं, ठीक है। वो इसके एग्जाम्पल से भी समझाते हैं लेखक को भी कि कल को मैं बीमार पड़ गया या अगर घर में कोई समस्या आ गई तो तुम्हें तो दादाजी को ही बुलाना पड़ेगा, उन्हीं से पूछना पड़ेगा। तुम कितने ही बड़े अफसर क्यों ना बन जाओ, पर तुम्हारे पास कभी भी उतना अनुभव नहीं रहेगा, तुम चुनौतियों का उतने अच्छे तरीके से इस सामना नहीं कर पाओगे जिस तरीके से हमारे मतलब बड़े बुजुर्ग कर सकते हैं, ठीक है। वो कहते हैं किताबी ज्ञान तो रट्टा मारने से मिल जाता है, उसका नाम है। उन्हें ऐसी ऐसी बातें जिनका जीवन से कुछ लेना देना नहीं है वो किताबों में, इससे बुद्धि का विकास नहीं होता। बुद्धि तब विकसित होती है जब अनुभव होता है जीवन में, ठीक है। अनुभव से जीवन के सुख दुख में सरलता को पार लगाया जाता है, ठीक है। बहुत ज्यादा शुद्ध हिंदी लिखी है, तुम बेसिकली इतना ही लिखना कि बड़े भाई साहब ने ज्ञान और अनुभव में अनुभव को श्रेष्ठ माना है, क्योंकि उनका मानना है, मेरा कोट लिख देना कि ज्ञान तथ्यों में नहीं अनुभव में होता है। व्यक्ति को ज्ञान किताब से पढ़ करके प्राप्त हो सकता है, किंतु किताब का पढ़ा लिखा ज्ञान अनुभव के सामने कुछ नहीं है। बड़े भाई साहब उदाहरण देके भी कहते हैं कि अगर हमारे स्कूल के हेडमास्टर जी कितने ही पढ़े लिखे क्यों ना हो, किंतु जितने अच्छे तरीके से उनकी माता जी घर का खर्च चला सकती हैं, हेडमास्टर जी उतने अच्छे तरीके से घर का खर्च नहीं चला सकते। तो ज्ञान और अनुभव में किसे बड़ा माना गया है? अनुभव को बड़ा माना है भाई साहब ने, ठीक है।
बताइए पाठ के किन अंशों से पता चलता है, पाठ की किन लाइनों से आपको ये पता चलता है? छोटे भाई अपने भाई साहब का आदर करते थे, बड़े भाई साहब डांट देते थे, फिर भी छोटा भाई कुछ नहीं बोलता था। भाई साहब को जिंदगी का अच्छा अनुभव है, वो उसको रावण और अलग अलग एग्जाम्पल से समझाते हैं, घमंड मत करना। भाई साहब के भीतर भी एक बच्चा है, वो जब पतंग को देख करके पतंग के पीछे दौड़ चलते हैं। भाई साहब छोटे भाई का भला चाहते हैं, वो हमेशा उसको समझाते हैं। उन्हें भी शर्म आती होगी कि मैं तो फेल हो रहा हूँ बार बार, साल दर साल, साल दर साल, मैं किस मुंह से छोटे भाई के सामने जाऊं। पर फिर भी वो छोटे भाई को समझाते हैं, मेरा छोटा भाई भले ही मुझे गलत समझे, भले ही मनी मन मुझ पर हंसे, पर मुझे उसकी नकेल कस के रखनी है, नहीं तो बिगड़ ना जाए, मेरा भाई है ना। यही इस चैप्टर की कोर वैल्यू है। स्टूडेंट्स, फिलहाल मैं इस वीडियो को यही एंड करता हूँ। मेरे पास और भी क्वेश्चन है, लेकिन जब ये पीपीटी टेलीग्राम पे अपलोड होगी आप वहां से देख लीजिएगा। फिलहाल मैं उम्मीद करता हूं कि आप इस चैप्टर का मर्म समझे होंगे। फिलहाल मैं इस वीडियो को यही एंड करता हूं। मैं उम्मीद करता हूं आप ज्ञान के साथ गुण भी सीख करके गए होंगे। आपके समय के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।
Download the app now.